हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बेक टू में चैनल और इस वीडियो में मैं एक इंपोर्टेंट नियूस को लेकर आई हूँ बिहार सरकार का आदेश है तो थोरा सा सुरू में जब मैं वीडियो को स्टार्ट करूंगी तो हो सके आप लोगों को लगे कि मैं मैं क्या दिखा रही है लेकिन जब आप पूरा वीडियो देखेंगे ना फिर पता चलेगा कि मैं ये क्यूं आप लोगों को दिखा रही हूँ तो आएए पूरे इस लेटर को इस आदेश को देखते हैं राज्य शरकार द्वारा प्रतेक ग्राम पंचायत में उच्चे माधमिक विद्याले की अस्थापना हितु निर्ने लिया गया है इसके तहत राज्य के 38 जिलों में कुल 2963 उच्चे माधमिक भीहिन पंचायतों में कक्षा 9 की पढ़ाई ये तु विद्यालय का चैन कर लिया गया है ठीक है और कक्षा 9 की पढ़ाई कहां पे होगी उसके लिए विद्यालय का चैन जो है कर लिया गया है तो इसके लिए आप लोगों को लास्ट तक इसको वाच करना होगा एक अप्रेल 2020 से कक्षा 9 की पढ़ाई सुनिश्चित कराने है तो प्रतेक जीले में संबंदी जीला पदाधिकारी एबम उसके अधिनस्त पदाधिकारी को एबम करिमियों के अस्तर से कारे अरंभ किये गये है इसके शाथी 276 उतकरमित उच्चे मादमिक विड्याले जहां बर्ग 9 का संचालन भी अप्रेल 2020 से प्रारंभ कराया जाना था का सुक्ष अनुश्रावन निदेशक मादमिक शिक्षाईवम राज्य पर योजना निदेशक अस्तर से किया जा रहा है कारे को गती परदान करने है तो प्रतेक जीले में नोडल पदादिकारियों को इंटर वर मैट्रिक परिक्षा 2020 के समापन के पस्चाथ भेज कर मिशन मोर्ग में अनुश्रावन कराया जाने का नेने लिया गया है अब जील लोगों को नोडल पदादिकारी बनाया गया है जो अभी एक्जाम चल ला है इंटर का उसके बाद मैट्रिक का चलेगा तो उन ही को इसके अनुश्रावन में लगाया है इस कारे हे तो जीला नोटल पताधिकारी के रूप में इनी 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 पताधिकारी के सगन ब्रामनकर सुक्षन अनुस्रावन सुनिस्चित करेंगे अनुस्रावन के करम में इस पत्र के साथ सनलगन बिंदू का अनुपालन करना सुनिस्चित होगा वही बिंदू हम लोग देखेंगे कि जो अनुस्रावन होगा इसमें किस बिंदू पर ध्यान लगना यह तो फि मुझभफरपूर का सुरी बिनोध कुमार शर्मा है प्रचार डायट रामभाग मुझभफरपूर के उनका फोर नमबर भी दिया गया ऐसी तरह सारे जीले का यहाँ पे है लेकिन देखिए अब इसमें क्या-क्या दिया हुआ है किन-किन चीजों का अब लोकन करना है इससे ब कारियों की अनुश्यवन का बिंदू पहला है पंचायतवार माध्यमिक उच्चे माध्यमिक विद्याले की शुची का अब लोकन ठीक है कि दूसरे है कि दूसरे है एक सेकेंड माध्यमिक विद्याले विहीन पंचायतों में चिन्धित मध्य विद्याले की पंचायतवार स चिन्नित मध्य विद्याले जहां दो अतरिक्त बर्ग कक्ष का निर्मान हो रहा है कि सुची का अबलोकन एबम उसकी प्रगती की समिक्षा और वैसे विद्याले का भी अबलोकन करना है जो मध्य विद्याले है और उहां पे अतरिक्त दो कक्ष का निर्मान हुआ है तो उसका अबलोकन करना है और उसकी प्रगती की समिक्षा भी करनी है चिन्नित मध्य विद्याले जहां एक अतरिक्त बरकक्ष का निर्मान हो रहा है उसकी प्रगती की समिक्षा और जहां पर एक अतरिक्त बरकक्ष का भी निर्मान हो रहा है उस मध्य विद्याले को भी चिन्नित करना मैं इसलिए बोल रही थी कि आखिर ये चाह क्या रही है सरकार एक तरफ तो STET अभी ली है और STET का result आने में तो पता नहीं अभी कितना देरी लगेगा क्योंकि अभी तो जो exam cancel हुआ था उनका exam होगा फिर मतलब बहुत प्रोसेस है अभी time लग जाएगा लेकिन क्या ऐसा क्यों सरकार कर रही है जो middle school में असनातक योगिता धारी शिक्षक है उनकी सुची क्यों तैयर करवाना जा रही है ठीक है तो यह बात doubt में डाला है इसके बाद छटा नंबर भी देखिए मतलब बहुत कुछ ऐसा आपको इसमें मिलेगा मादिमिक बिद्याले बिहिन पंचायतों में अभस्थित मध्य बिद्याले में बर्ग आठ में अध्यानत चातर शात्राओं की पंचायत ब करवाने करवाना एबम समिक्चा करना यह क्या चाह रही है गौर्मेंट की जो टीचर असनातक है और मिडिल स्कूल में है फिलहाल उन्हीं से काम चलवाया जाए इसलिए मध्य विद्याले में जो सिक्षक असनातक प्रप्त किये हुए है उनकी सुचिये तैयार करवाना चा कि विद्याले वार सुचि का अब लोकन करना माध्यमिक विद्याले वहीं पंचायतों में चिन्नियत एवं मत्य विद्याले वार असनातक योग現在री कईषय का वही बात दिया गया है कि विसाइबार यह मांग रहा है डेटा सिक्षकों का बर्ग 9 के संचाले है तु फर नीचर उपस्कर की उपलब्धता अधिस्ठापन की विद्यालेवार सुची तयार करवाना वहीं समिक्षा करवाना एक ग्यारत तारीके डेट में जारी किया गया है निदेशक प्रशासन सह अपर सचीव अब देखिए इस बात को मैं इसलिए बोल रही हूँ न कि आखी नियोजन तो कर सकती थी न हाई स्कूल में इतने सीट खाली है इतने सारा हाई स्कूल बंड़े कितने दिन काम चलाएगी है मीडिल स्कूल वाले सिक्षकों से उहाँ प कोले हैं जो अनंद कि शोड़ जी हैं उनका कहना था कि सिर्फ टीटी के मार्क्स पर बहाली होगी तब तो कोई शमस्या ही नहीं है लेकिन गवर्मेंट चाहीं नहीं रही है कि नियोजन करवाया जाए तो इस तरह का तरह की चीज़े हमारे शामने आ रही है तो यही जानका करिया थी जो मैं आप लोगों को देना चाहती थी क्योंकि बहुत लोग उम्मीद में हैं मैं देख रही हूं हम लोग के आसपास भी बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो उम्मीद में और सारा काम छोड़के वैठे हुए हैं तो वैसे लोग इसके पीछे उतना जादा ना लगे ह आप लोग लगे रहो कि यह संबब हो पाए लेकिन ऐसा ना करें कि सारा काम धाम छोड़के इसके पीछे लगे हुए हैं और इसके चकर में बरबाद हुए जा रहे हैं तो यह मेरा एक सलाथ आप लोगों से पसंद आए तो अच्छी बात है ना पसंद आए तो भी कोई बा लगे लगे टो वाद लो लोगे लोगे इसक HEYT आप लोगे लेल